सब्सक्राइब करें Gardening boy को और दबाएं बेल का आइकन और उसे सिलेक्ट करें ऑल ऑप्शन पर, ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो सभी दोस्तों का welcome करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज देखिए हम बात करेंगे मोगरे के प्लांट पे कि इस पे बहुत सारे फूल कैसे लिए जाएं। दोस्तों मोगरे का प्लांट जब भी उसकी खूबसूरती बढ़ती है जब उस पर बहुत सारी फ्लावरिंग होती है। तो कई दोस्तों कहते हैं कि हमारे मोगरे प्लांट पे फ्लावरिंग नहीं होती है, और अगर उनकी फ्लावरिंग होती है तो उतनी ज़्यादा। तो उसी पे है आज की वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप अपने मोगरे के प्लांट को जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट हुए आप उसकी कटाई कर दीजिए। उससे क्या रहेगा, जितनी ज़्यादा ब्रांचें निकलेंगी उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना, अपने प्लांट को जितनी आप कटाई करेंगे ऊपर से उसको उतनी ही फ्लावरिंग होगी। दोस्तों दूसरी जानकारी, दोस्तों आपको अपने प्लांट को तीन से चार घंटे की सनलाइट ज़रूर दीजिए ताकि इसमें अच्छे से फ्लावरिंग हो सके, क्योंकि सब कुछ खाद से नहीं होता है। अगर आप अपने प्लांट को सनलाइट देंगे तो वो तभी फ्लावरिंग करेंगे। और दोस्तों इसकी मिट्टी में भी हमें नमी रखनी है। ये देखिए मिट्टी आपकी नम होनी चाहिए। देखिए कल ये टूट के गिर गई है। तो दोस्तों ये तो होता रहता है। तो दोस्तों आपको अपने प्लांट में रेगुलर हफ्ते में एक बार इसमें ज़रूर खाद देनी है, और आप लिक्विड खाद ही दें इसमें। आप वर्मी कंपोस्ट को पानी में भिगो के रख दें और इसमें डाल दें। एक बार बढ़िया से जब फ्लावरिंग हो जाती है उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ये जो फ्लावर होते हैं ये टूट के गिर जाते हैं, ये देख सकते हैं। तो आप इन्हें फेंके ना, आप इनको इसी मिट्टी में ही आपको दबा देना है, क्योंकि प्लांट अपने सारा जो फीडिंग होती है वो फीडिंग से ही फ्लावरिंग करता है। तो आप इन फ्लावरों को फेंके ना। तो देखिए दोस्तों मैं तो हमेशा यही करता हूँ कि अपने जो फ्लावर जितने गार्डन में निकलते हैं, ये देखिए इसमें गुलाब है और इसमें गुड़हल भी है, तो मैं ये सारे जो फ्लावर है इकट्ठे करके रखता रहता हूँ और इकट्ठा करके रखते रहता हूँ। और इसी में ही मैं इसको देखिए आप किसी चीज़ से यहाँ की मिट्टी निकाल लीजिए एक तरफ गमले में। देखिए दोस्तों ये मैं टूल लेकर आया हूँ एक, इसी से मैं साइड की मिट्टी निकालना है। तो आप भी ऐसे ही कीजिए।
तो इसमें देखिए आपको जब मिट्टी आप निकालेंगे तो आपके हो सके आपके गमले में जड़ें दिखने लगें। तो देखिए जड़ें दिखने लगी हैं इसमें। तो कोई नहीं, अगर कुछ जड़ें कट जाती हैं तो कोई दिक्कत हमारे प्लांट को नहीं होगी। और ये देखिए ये जो फ्लावर होते हैं ये हमें इसी मिट्टी में दबा देने हैं। तो ये देखिए मैंने और भी फ्लावर है इसमें दबा देते हैं। तो ये बहुत आसान तरीका होता है दोस्तों फ्लावरिंग लेने का, इससे बहुत अच्छी आपके प्लांट पे फ्लावरिंग होगी। तो आप इन फूलों को फेंके ना, और अगर आपके मार्केट से भी आप फ्लावर लेकर आते हैं तो आप अपने Gardening में उसको इसी तरह यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमने इस इधर दबा दिया है। अब हम थोड़ा इस तरफ भी हम वही काम करेंगे। तो दोस्तों हम इधर भी दबा देते हैं। तो ऐसा आप छोटा सा इसमें आपको खुदाई कर देनी है इसमें। और ये हम फ्लावर लेते हैं और इसमें हम देखिए काफ़ी ज़्यादा फ्लावर मैंने लिए हैं, तो हम इसमें डाल दे रहे हैं। अब दोस्तों ये ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते में हमारे प्लांट को ये बहुत अच्छे से फीडिंग देने शुरू कर देगा। और दोस्तों जैसे ही हमारी फ्लावरिंग ख़त्म होगी वैसे ही दूसरी फ्लावरिंग तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों यही तरीका आप भी अपना सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए अब हमने इसमें जो है कि हमने इसमें फ्लावरिंग के लिए इसमें फीडिंग कर दी है। अब हम इसे वाटरिंग कर देंगे और इसे फुल सनलाइट में रखेंगे ताकि इसे फुल सनलाइट मिले। तो दोस्तों आप भी यही तरीका अपना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी Gardening को एंजॉय कीजिए। Happy gardening.